सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. sampuran avtar vani में शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज फरमाते हैं, सतगुरु चाहे हर बंदे तो हर एक काम करवा सकता है, पिंगले तो पर्वत पार करा, गूंगे तो राग गवा सकता है। जे सतगुर दी रहमत हो जाए, पलट जान तदबीरां भी, एक एक करके नसदियां जावण मनमतियां तदबीरां भी। पूरे गुरु दी शरण पिया जम्मा दी फाही मुक जावे, कहे अवतार गुरसिख दे सावें जम भी आउंदा रुक जावे। यमराज की भी ताकत नहीं है कि वो गुरु के सिख से लेखा मांग ले। हम सतगुरु का हर पल धन्यवाद करते हैं, शुक्राना करते हैं, जिन्होंने हमें इस परम सत्ता, इस निरंकार के साथ जोड़ा है और हमारे जन्म मरण के बंधन काटे हैं। साध संगत जी, दासी सतगुरु माता जी, निरंकारी राजपिता जी और आप साध संगत माँ का आशीर्वाद लेते हुए ये विचार रखने जा रही है। इन विचारों द्वारा हमें अमीर खुसरो जी की इतनी अच्छी ये story सुनने को मिली है। कहते हैं अमीर खुसरो हजरत निजामुद्दीन औलिया के परम प्रिय शिष्य और सुल्तान के नवाब के कर्मचारी थे। नवाब से अनबन होने पर वह नौकरी छोड़कर ऊँटों पर सामान लादकर अपने गुरु हजरत निजामुद्दीन औलिया की शरण में चल दिए। उधर औलिया से कुछ मिलने की उम्मीद में एक गरीब आदमी उनसे मिलने आया हुआ था। हजरत ने कहा, तीन दिन रुक जा, जो भी भेंट आएगी तू ले जाना। पर दुर्भाग्य से तीन दिनों तक कोई भेंट नहीं आई। अब हजरत ने उसे अपने पाँव की जूती देते हुए कहा, मेरे पास इससे अधिक कीमती कुछ नहीं, तू यही ले जा। गरीब आदमी मायूस होकर वह जूती लेकर चल पड़ा। रास्ते में उसका सामना अमीर खुसरो के काफिले से हुआ। खुसरो खुसरो को अचानक गुरु की खुशबू आई। बियाबान में गुरु की खुशबू से हैरान होकर खुसरो ने गरीब आदमी से पूछा, तुम कहाँ से आ रहे हो? गरीब आदमी ने कहा, मैं हजरत औलिया से मिलकर आ रहा हूँ। सोचा था मेरी बेटी की शादी है, बेटी की शादी के लिए मैं मदद मांगने गया था कि वो मेरी कुछ मदद करेंगे, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं दिया। वो कहने लगे कि तीन दिन रुक जा। मैं तीन दिन रुका, लेकिन वो कहने लगे जब कोई भेंट आएगी तो तुम्हें दे दूंगा, वो लेकर चले जाना। तीन दिन तक कोई भेंट नहीं आई तो गुरुजी ने मुझे अपने पाँव की जूती दे दी। यह सुनकर अमीर खुसरो ने जब उसने कहा कि मुझे गुरु ने कुछ नहीं दिया तो अमीर खुसरो के मन को बहुत ठेस लगी। उसने पूछा, क्या सचमुच मेरे गुरु ने कुछ नहीं दिया? आगे से वह कहने लगा, नहीं, मुझे ये जुतियाँ दी हैं, गुरु ने बस ये जुतियाँ पकड़ा दी, अब मैं इनका क्या करूं, इन्हें कोई लेगा थोड़े ही। आगे से कुछ अमीर खुसरो बोले, क्यों, अगर मैं ले लूं तो? और उन्होंने अगले ही पल जुतियों अगले ही पल जुतियों के बदले उस आदमी को कीमती सामान से लदे अपने सारे ऊंट दे दिए और सामान भी दे दिया। उस आदमी को विदा करते हुए खुसरो बोले, जा आप अपनी बेटी की धूमधाम से शादी कर। अमीर खुसरो ने अब हजरत औलिया के चरणों में जाकर उनकी जूतियां रखी तो हजरत औलिया ने गंभीर होकर पूछा, अमीर खुसरो से पूछा, तुमने इन जूतियों का क्या मोल दिया? आगे से अमीर खुसरो बोले, गुरुजी मैं जो दे सकता था सब दे दिया, जो कुछ मेरे पास था, जो कुछ मैं लेकर आ रहा था सब दे दिया। अमीर खुसरो का अपने प्रति प्यार सम्मान देखकर हजरत ने शरीर त्यागने से पहले कहा था, खुसरो को मेरी कब्र के पास ना आने देना, कहीं ऐसा ना हो कि उनसे मिलने के लिए मैं इतना बेचैन हो जाऊं कि मेरी कब्र ही फट पड़े। ऐसा गुरु और शिष्य का प्यार, जब ये गुरु अनमोल खजाना ये ब्रह्म ज्ञान दे देता है तो उनके आगे जितना मर्जी अर्पण कर दिया जाए, क्योंकि सब कुछ सतगुरु निरंकार का है। मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंपते क्या लागे है मेरा। चाहे सब कुछ अर्पण कर दिया जाए, तन मन धन, फिर भी थोड़ा है। ये तन विष की बेलरी, गुरु अमृत के खान, शीश दिए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। कहते हैं कि गुरु ने जो अनमोल खजाना दिया है, ये अगर हम अपना शीश भी दे दें तब भी ये कम है। गुरु ने हमारे जन्म मरण के बंधन काटे हैं, यमराज की मार से हमें बचाया है। ऐसे सतगुरु को हम बार बार प्रणाम करते हैं, ऐसे सतगुरु के ऊपर हम हर पल अपना आपा कुर्बान करते हैं। कहते हैं मानव योनि सबसे उत्तम और भाग्यशाली मानी जाती है। यह भाग्य मनुष्य के केवल मात्र पैदा होने से नहीं, बल्कि उस लक्ष्य की पूर्ति से जुड़े हैं जिसके लिए मानव जन्म मिला है। यह लक्ष्य है अविनाशी परमपिता परमात्मा की जानकारी द्वारा चौरासी लाख योनियों के फंदे से छुटकारा। संसार भर में कितने ज्ञान विज्ञान हैं।
और आगे उनकी अनेक ब्रांचेज हैं। घर गृहस्थी चलाने के लिए किसी भी विद्या का सहारा लेकर मानव रोजी रोटी कमा सकता है। बाकी विद्याएं अगर उसे नहीं भी आती तो कोई फर्क नहीं पड़ता, परंतु निरंकार प्रभु का ज्ञान अगर नहीं मिला तो मानव का जीवन व्यर्थ माना जाता है। संपूर्ण अवतार वाणी में कहा गया है, बिन जाने निरंकार प्रभु नु जन्म अकारथ जाना है। कि निरंकार को जाने बिना ये जो मानुष जन्म मिला है ये सब बेकार ही चला जाएगा, इसको इसका कोई मोल नहीं रह जाएगा। जन्म सार्थक करने के लिए गुरु का ज्ञान जरूरी है, जिससे अविनाशी की पहचान होती है और चौरासी लाख योनियों से छुटकारा मिलता है। संपूर्ण अवतार वाणी में कहा गया है, ज्ञान गुरु दा इंसाना नू रब दा घर दिखलांदा ए, ज्ञान गुरु दा इंसाना नू मुक्ति मार्ग पांदा ए। जो गुरु का ज्ञान होता है यही इंसानों को परमात्मा का घर दिखाता है और गुरु का ज्ञान ही इंसानों को मुक्ति का रास्ता दिखाता है। संसार में अनेकों गुरु देखने सुनने को मिलते हैं, सबके पास लोगों की भीड़ भी है, जिसमें शिक्ष पढ़े लिखे, अनपढ़, अमीर, गरीब सभी हैं। ऐसी अवस्था में पूरे गुरु की पहचान कैसे हो? जैसे सूरज की किरणें सूरज के उदय होने का पैगाम देती हैं, इसी प्रकार निरंकार प्रभु का साक्षात्कार करने वाला ज्ञान ही सतगुरु के प्रकट होने की पहचान है। ब्रह्म ज्ञान के बाद कमजोरियों से रहित पवित्र जीवन जीने के लिए गुरसिख बिना किसी शर्त निष्काम रूप से सतगुरु के आगे पूर्ण रूप से समर्पित हो जाता है और कोई भी अपनी इच्छा नहीं रखता है। वो पूर्ण भाव से, निष्काम निरक्षित भाव से सतगुरु के चरणों में अपने आप को समर्पण कर देता है। ऐसे गुरसिख की एक एग्जाम्पल भी सामने आती है। समर्थ गुरु रामदास जी का कल्याण नाम का कल्याण नाम का एक शिष्य था। एक बार गुरु जी ने अपने कुछ शिष्यों को बुलाया और बहाना किया कि वे बीमार हैं और शारीरिक रूप में बहुत पीड़ित हैं, दुखी हैं। वास्तव में गुरु जी ने अपने घुटने के पास पका आम बांध लिया और सूजन पर हाथ लगाकर कहने लगे कि उन्हें बहुत ही भयानक फोड़ा हो गया है। उनकी राहत का केवल एक ही उपाय है कि कोई उस फोड़े को चूसकर जहर निकाले। यह भी कहा कि जो जहर चूसेगा उसकी मृत्यु हो सकती है। सभी डरने लगे। कल्याण नामक शिष्य ने बहुत खुशी से गुरु का आदेश मानते हुए फोड़ा चूसना शुरू किया और हैरान हुआ कि उसमें से आम का मीठा रस निकला, ना कि कोई जहर। अपने प्रीतम के लिए शरीर और प्राणों की बाजी लगा देना गुरसिख के गुरु के प्रति अटूट प्यार की निशानी है। हर हालत में जो गुरसिख गुरु का होकर जीता है, उसकी निष्काम लगन में लाखों खुशियां छिपी होती हैं। युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज संपूर्ण अवतार बानी में गुरु और गुरसिख के अटूट प्यार के रिश्ते का इस प्रकार वर्णन करते हैं। सिख दा पिंड प्राण ए सतगुरु, ऐसे दा ही ध्यान तरे, लै वडियाई रहे निमाणा, पोरा परना मान करे। शिष्य का तन प्राण सतगुरु ध्यान इसी का ही धरता है, जग कितनी ही करे बड़ाई, मान नमन में करता है। शब्द नंबर एक सौ इक्यावन में भी कहा गया है, अलख निरंजन अंतर्यामी, गुरु पूरा है जानन हार, कहे अवतार बिना गुरु पूरे हो नहीं सकता बेड़ा पार। अर्थात यही निरंजन अंतर्यामी गुरु पूरा है जाननहार है, कहे अवतार बिना गुरु पूरे हो नहीं सकते जीवन की नैया पार। इन लाइनों पर विचार करने से, इस शब्द पर विचार करने से हमें गुरसिख और गुरु के आपसी रिश्ते की गहराई समझ में आ सकती है और यह समझना आवश्यक भी है ताकि हम किसी प्रकार की कोई अवहेलना ना करें, कोई अवज्ञा ना करें। तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा न कोई, करता करे न कर सके जो गुरु कर, गुरु चाहे सो होए। गुरु वर्गा कोई दाता नहीं है, माता दी जई मत नहीं, कहे अवतार गुरु दे बाजो दरगाह रहंदी पत नहीं। सर्वव्यापी सर्वशक्तिमान निरंकार प्रभु का ज्ञान देकर गुरु लोक परलोक के सुख दे देता है। जो लोग ब्रह्म ज्ञान के बाद जीवन की किसी भी समस्या का हल ढूंढने के लिए गुरु के अलावा कोई और सहारा ढूंढते हैं तो स्पष्ट है कि उन्हें अभी ज्ञान समझ में नहीं आया, उन्हें निरंकार प्रभु साकार सतगुरु की शक्ति का एहसास नहीं हुआ। निरंकार का मन में बसना ऐसा ही है जैसे कोई जैसे कोई माउंट एवरेस्ट जैसी ऊंची चोटी पर पहुंच गया हो, उसके बाद कोई भी कदम उठाया जाए वह उसे नीचे की ओर ही ले जाता है। इसलिए गुरसिख हर पल, हर कदम, हर हाल में गुरु पर आश्रित होकर जीवन जीता है। हर वेले हर हाल ਦੇ अंदर जुड़े गुरु नाल तार रहे। भगत कबीर जी भी फरमाते हैं, कबीर राम ना छोड़िए तन जाए तो जाए, लोग सलाहे तो तेरी उपमा, जे नींदे ता छोड़ना जाए। जब गुरु खुश होता है तो गुरसिख को सेवा का अवसर देता है। ऐसा अवसर मिलने पर गुरसिख अपने आप को किसी गिनती में नहीं लाता, बल्कि गुरु के वचन को मन में बसाकर दास भावना से युक्त होकर अपने आप को गंवाता है। संत बाणी में बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने यही मांग मंग, मांगते हुए गुरु के आगे अरदास की, बचन तेरे नू जी नाल रखां, वड्याइयां तो पाक रहा, अवतार गुरु दे चाकर दा भी निस दिन बन के चाक रहा। अलख निरंजन अंतर्यामी गुरु पूरा है जाननहार, कहे अवतार बिना गुरु पूरे हो नहीं सकदा बेड़ा पार। ऐ तन मेरा खाक दी ढेरी, जांदी ए तां जावे पई, कुल माया ते दौलत मेरी जांदी ए तां जावे पई। लागू हो जाए भावें दुनिया, राह तो सकदा हट नहीं, कहे अवतार गुरु दी गल नूं कोई भी सकदा घट नहीं। गुरसिख के जीवन की लक्ष्मण रेखाएं हैं, इन पर चलते हुए गुरसिख स्वयं शांत रहते हैं और संसार में भी शांति दूत का काम करते हैं। साथ ही बहुत अलर्ट भी रहते हैं कि कानून की कानून जो भी हमें सतगुरु ने कानून बताए हैं उनके ऊपर हमने चलते जाना है। किसी भी हमने कानून की अवहेलना नहीं करनी है। हमने हमेशा सतगुरु के चरणों में जुड़कर गुरु के वचन को मानते चले जाना है और अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करना है। आओ दातार से अब तक तो हमने दाता मांगी है, हम दातार को मांगे और यही अरदास सभी के लिए दासी करती है। सच्चे पातशाह सभी को सेवा सिमरन सत्संग के साथ जोड़ के रखना, किसी को कोई भी कमी ना देना, खुशी इतनी देना कोई कमी ना देना। सब दे घर तो दुख भुख नसे, तेरी रहमत घर घर वसे, कर दे मेहर दातिया। जोड़ा हथ करा अरजोई, तेरे दर ते थोड़ न कोई, कर दे मेहर दातिया। झोली संतां दी भरो सुखां दे नाल, दातिया संत तेरे रहन सदा खुशहाल। कम कारां विच बरकत पाओ, बिजनस वधे फुल्ले, जो तेरे दर आवण उन्हां ते तेरी रहमत डुल्ले। सुख पा के तेरे दर तो संत कोई ना भुੱले, झोली संतां दी भरो सुखां दे नाल। सतगुर सच्चे पातशाह सबका भला, सबका भला मेरे मालिक दीन दयाल सच्चे पातशाह। जिस तरह आप जी ने जोड़ा है इस तरह अंतिम श्वास तक जोड़ के रखना और तन मन धन से स्वस्थ और निरोग रखना। इसी तरह हम सेवाओं में लगे रहें और सतगुरु के आशीर्वाद लेते रहें। ये विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना। सबके भले की कामना करते हुए दासी सिमरन कराएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में सहयोग देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो।
बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। हे सच्चे पातशाह, तेरा ही आसरा, तेरा ही सहारा, तू ही बख्शे, तू ही बख्शे, तू ही बख्शे। मेरा मालिक दीन दयाल, तेरा ही आसरा, तेरा ही सहारा। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.